तो स्वागत है आप सभी को Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम क्लास नाइन्थ का पहला चैप्टर जो कि है हमारे आसपास के पदार्थ, इसमें टॉपिक वाइज कुछ प्रश्न दिए गए हैं जिसका उत्तर इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। आपको बता दें कि रिसेंटली मैंने जो वीडियो अपलोड किया उसमें ऑब्जेक्टिव कराया था और इस वीडियो में आप लोग सारे इंटरनल क्वेश्चन का आंसर देखने वाले हैं। जैसे कि मैं अभी आपको बता दूं, आपको टॉपिक वाइज प्रश्न दिया हुआ है, जैसे निम्नलिखित में कौन से पदार्थ है, कुर्सी, वायु, ईटीसी वगैरह करके दिया हुआ है। गर्मा गर्म खाने की गंध कई मीटर से दूर हमें मालूम चल जाती है, लेकिन ठंडा गर्म के ठंडा भोजन के पास हम लोगों को जाना पड़ता है। स्विमिंग पूल में गोताखोर पानी काट पाता है, इसमें पदार्थ का कौन सा गुण है, ठीक है, पदार्थ के कणों की क्या विशेषता है, ये आपको पृष्ठ संख्या चार में दिया हुआ है। अब अगला जो है, जैसे किसी तत्व को द्रव्यमान प्रति इकाई आयतन को घनत्व कहते हैं, घनत्व इक्वल टू होता है द्रव्यमान अपॉन आयतन, या फिर बढ़ते हुए घनत्व के क्रम निम्नलिखित व्यवस्थित करना है, जैसे कि वायु, चिमनी का धुआं, इसको क्या करना है, इसको व्यवस्थित करना है क्या चीज में, बढ़ते हुए क्रम में। ये है आपका पृष्ठ संख्या छह में, ठीक है ना। इस तरीके से आप जब लेसन वन का पृष्ठ संख्या नाइन में जाएंगे तो उसमें कुछ केल्विन को सेल्सियस या सेल्सियस से केल्विन में बदलने को प्रश्न मिलेगा। फिर पृष्ठ संख्या इलेवन में जाएंगे तो अंतिम इंटरनल क्वेश्चन मिलेगा, दो चार प्रश्न उसमें भी देखने को मिलेगा, जो कि उसमें पूछा हुआ है कि कैसे जो है ना कि जो पेट्रोल का जो पेट्रोल होता है या इत्र का जो लिक्विड होता है, ठीक है ना, उसको जब हम लोग हाथ पर रखते हैं तो ठंडा क्यों हमें मालूम पड़ता है। तो इस तरीके का प्रश्न है जो टॉपिक वाइज है और इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। और आपको एक ज़रूरी बात बता दें कि आपके जो एनुअल एग्जाम होता है ना नाइन्थ क्लास का, उसमें से उसमें जो प्रश्न होता है ना वो सबसे ज़्यादा इंटरनल से ही पूछता है। तो इसलिए आप एक एक प्रश्न को दिमाग में बैठा लीजिएगा ताकि आपका एक भी प्रश्न ना छूटे। बहुत सारे स्टूडेंट भ्रम में हो जाते हैं और काफ़ी भ्रमित हो जाते हैं कि प्रश्न आउटस्टैंडिंग पूछ दिया है, जबकि वो क्या चीज़ की तैयारी करके जाते हैं, एक्सरसाइज का। तो एक्सरसाइज का तो देखना ही देखना है, लेकिन टॉपिक वाइज जो प्रश्न दिया हुआ है बुक में, हर एक टॉपिक के बाद कुछ प्रश्न दिया है, तो उसको जरूर ध्यान में बैठा लें, काफ़ी अच्छे तरीके से माइंड सेट कर लें सारे प्रश्नों का, ताकि आप एक भी आंसर नहीं छोड़ेंगे। तो चलिए देखते हैं इस वीडियो में इन सारे प्रश्नों का उत्तर। So let's go to start. पृष्ठ संख्या चार, और पृष्ठ संख्या चार में आप देखेंगे तो आपको पहला प्रश्न मिलेगा कि निम्नलिखित में से कौन से पदार्थ है। तो मैंने जो वीडियो अपलोड किया रिसेंटली, मैंने दो पार्ट में पूरे जो है ना हमारे आसपास के पदार्थ के नाम का जो चैप्टर है उसको बहुत ही अच्छे ढंग से कंप्लीट किया है, ठीक है ना। उसको अगर आप पढ़े होंगे तो इसमें से आप दिए गए विकल्पों में से आप छांट करके बता देंगे कि कौन पदार्थ का एक उदाहरण है। तो देखिए यहाँ पर दिया हुआ है कुर्सी, वायु, स्नेह, गंध, घृणा, बादाम, विचार, शीत, शीतल पेय, इत्र की गंध। तो देखिए इसका सही उत्तर है, देखिएगा कुर्सी, क्योंकि ये भी जगह घेरता है, वायु, बादाम, ये क्या है, ये तीन इसमें से माने दिए गए विकल्प में से तीन जो है ना सभी क्या है, माने ये तीनों सभी पदार्थ के उदाहरण हैं। आप ऐसा उत्तर लिखेंगे, ठीक है। अब अगला प्रश्न देखेंगे।
अब देखिए, अब यहाँ एक और बातें हैं, थोड़ा ध्यान दीजिएगा। अब आप लोगों के मन में एक सवाल उठता होगा कि वाह स्नेह क्यों नहीं, गंध क्यों नहीं, घृणा क्यों नहीं, विचार क्यों नहीं? तो ये क्या है? ये एक एहसास है। स्नेह जगह थोड़ी ना घेरता है, वो रुकावट थोड़ी ना पैदा करता है। घृणा, नफरत वगैरह ये सब क्या है? एक एहसास है, वो हमारे अंदर, वो आपके अंदर पनपता है, ठीक है ना। तो ये जगह नहीं घेरता है, इसका भार नहीं होता है, इसलिए ये पदार्थ नहीं है। यानी पदार्थ वो होता है जिसका अपना खुद का भार होता है, जो जगह घेरता है, जो रुकावट पैदा करता है, पदार्थ कहलाता है, ठीक है। इसलिए कुर्सी, वायु, बादाम सभी पदार्थ के उदाहरण हो सकते हैं, ठीक है। अब अगला प्रश्न देखेंगे ज़रा, यहाँ पर सेकंड नंबर क्वेश्चन है, गर्मा गर्म खाने की गंध कई मीटर दूर से ही आपके पास पहुंच जाती है, लेकिन ठंडे खाने की महक लेने के लिए आपको उसके पास जाना पड़ता है। तो आप इसका रीज़न बताएंगे क्यों, ठीक है। तो देखिए, होता यह है कि जब आप कोई भी भोजन होता है ना, जब बनने के दौरान क्या होता है ना कि वहाँ पर वो क्या होता है ना, भोजन गर्म होना शुरू हो जाता है, और जब गर्म होना शुरू होता है ना तो उस गर्म भोजन के बीच क्या होती है ना कि काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाती है, जिसके हिसाब से मैंने यहाँ पर उत्तर लिखा है कि गर्मा गर्म खाने की गंध कई मीटर दूर से ही हमारे पास पहुंच जाती है, क्योंकि तापमान बढ़ने पर विसरण तेजी से होता है। देखिए, जब काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी ना तो विसरण तेजी से होगा, यानी कि काफ़ी तेजी से गैस फैलेगा, अर्थात गैस की कणों की गतिज ऊर्जा बढ़ जाती है। इसलिए क्या होती है ना कि दूर ही अगर भोजन बन रहा होता है, आप तिलक बारात में जाते होंगे या शादी विवाह में जाते होंगे, तो जब जहाँ तिलक वगैरह होती है उसके खुद कुछ ही दूर पर क्या होती है ना, खाना बन रहा होता है। तो जब गर्मा गर्म खाना बन रहा होता है ना तो उस उसमें मौजूद कण क्या होती है ना, हवा में बड़ा तेज़ी से विसरण होती है, जिस कारण आपके नाकों तक पहुंचने के बाद आप उसे पहचान लेते हैं कि हाँ खाना इस साइड बन रहा है या उस साइड बन रहा है, फिर आप वहाँ तक पहुँच जाते हो, ठीक है ना। तो यहाँ क्लियर हो गई बात। अब आगे हम देखते हैं, अगला प्रश्न क्या है कि स्विमिंग पूल में गोताखोर पानी काट पाता है, इससे पदार्थ का कौन सा गुण प्रेक्षित है। तो पदार्थ के गुणों के बारे में भी हम बताए थे, पढ़ाए थे, अगर आप पढ़े होंगे तो आप समझ पाएंगे आंसर को। देखिए यहाँ पर हम आंसर दिए हैं, क्यों? देखिए स्विमिंग पूल में गोताखोर पानी काट पाता है, तो मामला यहाँ पर क्या है कि गोताखोर जो ये है ये पानी काट पाता है, यानी कि पानी को बढ़िया से अपने हाथ से क्या करता है, काट करके वो आगे की तरफ बढ़ पाता है, यानी कि बहुत बढ़िया से जो है ना एक जगह से दूसरी जगह अपने आप को मूव कर पाता है। रीज़न क्या है, क्योंकि पानी के बीच मौजूद कणों कण जो होती है ना, जो जो आपको पता है पहले से कि कण से ही मिलकर के पदार्थ बनते हैं, तो पानी क्या है, एक तरीके का पदार्थ है, तो इसमें वो कण मौजूद हैं जो कि इन कणों के बीच क्या है, रिक्त स्थान ज़्यादा है, ठीक है ना। इसलिए गोताखोर क्या कर रहा है, पानी को आसानी से काट पा रहा है। तो यहाँ पर हम इसका आंसर तैयार किए हैं उसी ध्यान ख्याल से, ठीक है ना। यहाँ देखिएगा, स्विमिंग पूल में गोताखोर पानी काट पाता है, इससे पदार्थ का निम्नलिखित गुण प्रेक्षित है। और देखिए जो मैं बात बोला उसी को हमने सजा कर लिखा है। पानी के कणों के बीच की दूरी अपेक्षाकृत अधिक होती है, जिसके कारण पर्याप्त रिक्त स्थान होता है, ये एक पहला हो जाएगा रीजन। और दूसरा, जल के कणों के बीच आकर्षण बल कम होता है। अब बताइए यहाँ पर क्या है, एक कण दूसरे कण के थोड़ा सा दूरी पर होते हैं, जिस कारण क्या होती है ना, आकर्षण बल कम होता है। ठीक है, अब यहाँ देखिएगा अगला प्रश्न देखेंगे जरा, प्रात सॉरी पदार्थ के कणों की क्या विशेषताएं होती हैं। पदार्थ के कणों की यानी features of particle of the matters पूछ रहा है। तो पदार्थ के कणों की विशेषता निम्नलिखित है, हम लिख देंगे इस तरीके से और लिखेंगे पहला, कणों के बीच रिक्त स्थान होता है, क्लियर। दूसरा, कण एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, ठीक है ना, ये हम इसके बारे में बहुत बढ़िया से हम कंटेंट वाला वीडियो में हम बताए हैं। और तीसरा हम लिख देंगे कण निरंतर गतिशील होते हैं। और चौथा, कण बहुत छोटे होते हैं, इतना छोटे होते हैं कि हम अपनी खुली आंखों से नहीं देख पाते हैं। इसका हमने बहुत ही अच्छे ढंग से प्रैक्टिकल माने बोर्ड पर प्रैक्टिकल के माध्यम से हमने समझाया था कि एक गिलास में पानी लेंगे, फिर पानी में कुछ रंग मिलाएंगे, फिर कुछ देर बाद देखेंगे कि पानी जो है ना पूरा कलरफुल हो गया, फिर दूसरे तीसरे स्टेज में जा कर के देखेंगे कि वो रंग रंगहीन हो गया, रंगहीन होना मतलब यानी रंग गायब हो गया, फिर पहले की तरह पानी हो गया। तो हम देखेंगे कि उसमें उसी में ऑलरेडी रंग के कण मौजूद है, लेकिन हम देख नहीं पा रहे हैं। इट्स रीजन that कि कण इतने छोटे होते हैं कि हम उसको अपनी खुली आंखों से नहीं देख पा रहे हैं, तो हम समझ जाएंगे कि कण बहुत छोटे होते हैं। ठीक है, अब अगला देखते हैं। अगला यहाँ से प्रश्न शुरू होता है। अब ये ये जो प्रश्न है ये पृष्ठ संख्या छः से है, देखिएगा आप देखेंगे अपने बुक में पृष्ठ संख्या छः देखेंगे ना, तो इसमें पहला प्रश्न मिलेगा, किसी तत्व के द्रव्यमान प्रति इकाई आयतन को घनत्व कहते हैं। ये आपको ऑब्जेक्टिव में भी पूछता है कि घनत्व बराबर क्या होता है, या ऐसे ही सवाल पूछता है किसी तत्व के द्रव्यमान प्रति इकाई आयतन को क्या कहते हैं, तो आपको ऑप्शन दे देगा, ठीक है ना, जिसमें आपको चुनना होगा घनत्व बराबर होता है द्रव्यमान अपॉन आयतन होता है। एनीवे आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्या सवाल पूछ रहा है इसी के बेस पर। बढ़ते हुए घनत्व के क्रम में निम्नलिखित को व्यवस्थित करें, जैसे कि दिया हुआ है वायु, चिमनी का धुआं, शहद, जल, चौक, रुई और लोहा, ठीक है ना। और इसको क्या करना है बढ़ते हुए घनत्व में, और आपको हम वीडियो में समझाए थे कि घनत्व किसे कहते हैं। घनत्व मतलब भीड़, यानी कि अगर मान लीजिए कि कोई पदार्थ है उसमें कण मौजूद है, छोटा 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 कण मौजूद है, और इसमें काफ़ी जो है ना, जैसे ठोस पदार्थों का, ठोस पदार्थों में घनत्व अधिक होता है, यानी उसके कण क्या होते हैं ना, काफ़ी एक दूसरे से जटिलता के साथ जुड़े हुए होते हैं, जिस कारण हम कहते हैं कि घनत्व इसका अधिक है, यानी कि इसमें भीड़ कणों की ज़्यादा है, इसलिए क्या है ये ज़्यादा घनत्व वाला है अर्थात ठोस है। तो यहाँ पर क्या करना है ना कि ये सवाल क्या पूछ रहा है कि बढ़ते हुए घनत्व के क्रम में निम्नलिखित को व्यवस्थित करना है, जैसे कि वायु है, चिमनी का धुआं है, शहद है। तो हम यहाँ पर इसका उत्तर लिखे हैं, देखिएगा घनत्व बढ़ते हुए क्रम में, जैसे वायु सबसे कम घनत्व वाला, उससे ज़्यादा घनत्व वाला चिमनी का धुआं, उससे ज़्यादा घनत्व वाला रुई, उससे ज़्यादा घनत्व वाला जल, उसके बाद से शहद, उसके बाद से चौक, उसके बाद से लोहा हो जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा, इन दिए गए विकल्पों को हम बढ़ते हुए घनत्व में सजा दिए हैं, ठीक है ना, क्योंकि वायु सबसे कम घनत्व वाला और सबसे ज़्यादा अधिक घनत्व वाला लोहा यहाँ पर है, ठीक है। अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न संख्या दो, पदार्थ की विभिन्न अवस्थाओं के गुणों में होने वाले अंतर को श्रेणीबद्ध कीजिए, ठीक है ना। अब देखिए पदार्थ के अवस्थाओं में जो गुणों में होने वाले अंतर होते हैं उसके बारे में बताना है। तो देखिए, और दूसरा देखिए, और दूसरा इसी में दे दिया है कि निम्नलिखित पर टिप्पणी कीजिए, जैसे दृढ़ता के बारे में बताना है, संपीड्यता यानी कंप्रेसिबिलिटी के बारे में बताना है, तरलता, बर्तन में गैस का भरना, आकार, गतिज ऊर्जा एवं घनत्व के बारे में, इस सब के बारे में शॉर्ट डिस्क्रिप्शन लिखना है। तो देखिए यहाँ पर पहले ए का उत्तर हम लोग समझ लेते हैं। पदार्थ की विभिन्न अवस्थाओं के गुणों में अंतर। देखिए पदार्थ क्या है, जैसे कि पदार्थ जो जिसका अपना भार होता है, जो रुकावट पैदा करता है, है ना, या आ, क्या होता है जिस जो स्थान घेरता है। तो यहाँ पर देखिए पदार्थ को हमने चार तरीके से बांट दिया है, ठीक है ना, चार तरीके से पदार्थ के गुणवत्ता के आधार पर चार तरीके। एक तो पहले हम उसका गुण लिखें, दूसरा कि वो ठोस होता है, द्रव होता है और गैस होता है। और तीनों का गुण के दृष्टि से देखें तो अगर हम आकार देखें तो ठोस का निश्चित होता है और द्रव का नहीं होता है। क्योंकि हम अगर आ, थोड़ा देर के लिए सोचिए कि अगर आप मान लीजिए कि कोई भी ठोस पदार्थ ले लेते हैं, जैसे कि ठोस पदार्थ का उदाहरण एक ले लीजिए, जैसे कि मान लीजिए कि अगर आप किताब ही ले लेते हैं, सपोज किताब ले लेते हैं, किताब को जहां रखेंगे वो एक निश्चित निश्चित क्या करेगा, आकार अपना बना लेगा। लेकिन अगर पानी को अगर अपने द्वार पर फेंक दीजिए तो एक निश्चित आकार नहीं बनाएगा, वो हमें पता ही नहीं चलेगा कि हम फेंकेंगे तो कितना उसका माने आकार वो लेगा, ठीक है ना। तो उसका निश्चित आकार नहीं होता है। और गैस का भी निश्चित आकार क्यों, इनके अंदर काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा होती है, इसके कण काफ़ी स्वतंत्र होते हैं, वो काफ़ी एक दूसरे से स्वतंत्र होकर के वो मूव करते रहते हैं, इसलिए इसका जो है ना आकार निश्चित नहीं होता है, ठीक है ना। वो जिस डब्बे में भरा जाता है वो पूरा भर लेता है, ठीक है ना, गैस के कण, ठीक है। और दूसरा क्या है कि आयतन, तो आयतन क्या है, आयतन में कितना माने स्थान घेरता है, ठीक है ना, तो इसका निश्चित होता है और द्रव का भी निश्चित होता है, और यहाँ पर गैस का भी, गैस का नहीं होता है, ठीक है ना। यहाँ पर देखेंगे दृढ़ता या तरलता, दृढ़ता मतलब क्या, इंग्लिश में बोलते हैं रिजिडिटी, यानी कठोरता कितना है, और तरलता, तो देखिए ये दृढ़ होते हैं लेकिन बहते नहीं हैं, ठीक है ना, ये रिजिड होते हैं लेकिन बहते नहीं, लेकिन ये दृढ़ नहीं होते हैं बल्कि तरल होते हैं, और ये क्या हो जाता है, बह जाते हैं। और यहाँ पर देखिए, सॉरी, यह तरल होते हैं, और यहाँ पर देखिए गैस के, यह बह सकते हैं, ठीक है ना, यानी कि गैस क्या है, बड़े ही आसानी से क्या होता है, बह सकते हैं, ठीक है ना। अब यहाँ देखिए चौथा, कणों के बीच आकर्षण बल होता है, ठीक है ना। तो अब बताइए कि ठोस में क्या होता है, ठोस में अधिकतम होता है, ठोस से कम होता है, ठीक है ना, और ठोस द्रव से कम होता है, क्या, कणों के बीच आकर्षण बल, ठीक है। अगला देखेंगे विसरण, ठीक है ना। तो विसरण के अगर बारे में बताएं, जो एक जगह से दूसरी जगह आसानी से फैल जाए, तो देखिए यहाँ पर क्या है ना कि यहाँ पर ठोस के साथ नहीं होता है, ठीक है ना, लेकिन द्रव में ठोस तथा गैसों का विसरण होता है। क्यों, अब देखिए मैं बता रहा हूँ। जैसे अगर आप मान लीजिए कि कोई अगर मान लीजिए कि अगर जैसे कि अगर आप दूध ही, दूध को ही उबाल रहे हैं तो थोड़ा सा दूध की महक आपको समझ में ज़रूर आ जाएगी। क्यों? दूध का जो, दूध के अंदर जो मौजूद कण होते हैं ना, वो कहीं ना कहीं से विसरण के दौरान आपके नाकों तक पहुंचकर इस चीज़ का अंदाज़ा ज़रूर करने का माने सोच पैदा कर देगा कि हाँ कहीं दूध जो है ना उबल रहा है। एनीवे अगला है, हाँ उसके बाद से यहाँ पर गैस के साथ क्या होता है, विसरण तेजी से होता है। अब अगला देखेंगे, बी नंबर का उत्तर हम लोग देखेंगे, गुणों पर टिप्पणी निम्नलिखित है। यहाँ पर देखिए दृढ़ता के बारे में पूछा था, तो यहाँ पर देखिए दृढ़ता मतलब रिजिडिटी, यानी पदार्थ का वह गुण जो बाहरी बल के विरुद्ध अपने आकार को बनाए रखता है। अब देखिए मान लीजिए कोई भी ठोस पदार्थ को जब जब तक आप दबाने की खूब कोशिश करेंगे ना, वो अपना आकार नहीं बदलता है, लेकिन थूर थार देंगे तो वैसे तो वो आकार बदलिए जाता है, लेकिन वो इतना रिजिड होता है कि वो अपने आकार नहीं बदल पाता है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, दृढ़ता कहते हैं। संपीड्यता देख लेते हैं, कंप्रेसिबिलिटी, पदार्थ के कणों के बीच रिक्त स्थान होता है, बारह दबाव के कारण ये कण एक दूसरे के समीप आ जाते हैं। थोड़ा सा और ऊपर कर लें तो पदार्थ की इस गुण को संपीड्यता कहते हैं। जैसे मान लीजिए कि गैस ही है, तो गैस के कण माने मान लीजिए गैस को अगर हम टेस्ट ट्यूब के अंदर डालें, टेस्ट ट्यूब के अंदर डालें, इसमें छोटा छोटा कण है, अगर हम इसको, ठीक है ना, पिस्टन के माध्यम से अगर इसको दबाने की कोशिश करें तो इसके जो छोटे छोटे कण जो इधर उधर थे, स्वतंत्र रूप से इधर उधर मूव कर रहे थे, वो क्या हो जाएंगे, इनके अंदर कंप्रेसिबिलिटी आएगी और ये कण एक दूसरे के समीप आ जाएंगे। तो इसी प्रोसेस को हम लोग संपीड्यता कहते हैं, यानी कंप्रेसिबिलिटी कहते हैं। अगला देखेंगे तरलता, फ्लूइडिटी क्या है, यानी जो बह जाए, तो पदार्थ का वह गुण जो बहने की प्रवृत्ति रखता है तरलता कहलाती है। चौथा देखेंगे बर्तन में गैस का भरना, बर्तन में गैस को भरा जा सकता है, क्यों भाई, क्यों? क्योंकि इसके कण सभी दिशाओं में तीव्र से चलते हैं। इनके कण क्या होते हैं, ऑलरेडी स्वतंत्र होते हैं। गैस के कण जो होते हैं ना वो स्वतंत्र होते हैं, इनकी काइनेटिक एनर्जी काफ़ी अधिक होती है, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखिएगा आकार की बात करें तो ठोस पदार्थों में अंतराणविक बल अधिक होता है, इसलिए इसका आकार निश्चित होता है, जबकि द्रव तथा गैस बर्तन का आकार भर लेता है। अब देखिए क्या है, ठोस के कण जो होते हैं ना एक दूसरे के इतने जटिलता से जुड़े हुए होते हैं ना कि वो ठोस होते हैं और इनका आकार जो है ना निश्चित होता है। लेकिन द्रव और गैस के जो कण होते हैं ना थोड़ा सा दूरी पर होते हैं और थोड़ा स्वतंत्र होते हैं। स्वतंत्र होने के कारण वो क्या होता है ना, किसी भी बर्तन में द्रव और गैस को रखा जाएगा ना तो वो भर देगा, ठीक है ना, वो अपना स्थान पूरा ले लेगा। अब बात करते हैं गतिज ऊर्जा की, यानी काइनेटिक एनर्जी की। तो पदार्थ के कणों की गति के कारण उसमें ऊर्जा आना गतिज ऊर्जा कहलाती है, क्लियर। अब देखेंगे अगला घनत्व के बारे में पूछ रहे हैं, तो किसी पदार्थ का घनत्व प्रति इकाई आयतन के द्रव्यमान के बराबर होता है, अर्थात अगर घनत्व की अगर फार्मूला पूछें तो घनत्व बराबर होता है द्रव्यमान अपॉन आयतन, और घनत्व को इंग्लिश में लिखते हैं डी, डेंसिटी, इसलिए यहाँ पर डी बराबर, और द्रव्यमान को मास कहते हैं, वॉल्यूम मतलब होता है आयतन, इसलिए डी बराबर एम बाई we इसका फॉर्मूला हो जाएगा।
अगला प्रश्न देखेंगे, कारण बताना है। गैस पूरी तरह उस बर्तन को भर देती है जिसमें इसे रखते हैं, ठीक है ना। घुमा फिरा कर क्वेश्चन इधर उधर से वही बात पूछ रहा है जो मैं इससे पहले क्वेश्चन को आंसर को मैंने समझाया। और दूसरा क्वेश्चन पूछा है गैस बर्तन की दीवारों पर दबाव डालती है। तीसरा क्वेश्चन पूछा है लकड़ी की मेज ठोस कहलाती है। और चौथा है कि हवा में आसानी से अपना हाथ चला सकते हैं, लेकिन एक ठोस लकड़ी के टुकड़ों में हाथ चलाने के लिए हमें कराटे में दक्ष होना पड़ता है। लीजिए, तो यहाँ पर इसका उत्तर लिखेंगे और समझेंगे। देखिए, गैसों के कणों की गतिज ऊर्जा अत्यधिक तथा इनके बीच आकर्षण बल नगण्य होने के कारण वे सभी दिशाओं में घूमने के कारण जिस बर्तन में रखी जाती है उसे पूरी तरह भर देती है। क्लियर, यानी गैस की कणों की गतिज ऊर्जा अधिक होती है। और बी में यानी कि हम लोग पॉइंट क्या करेंगे, गतिज ऊर्जा अत्यधिक होती है, यही वजह है। दूसरा, बर्तन की दीवारों पर गैस कणों द्वारा प्रति इकाई क्षेत्र पर लगे बल के कारण गैस दबाव डालती है, यानी जो गैस के कण होते हैं ना वो कहीं ना कहीं से वो क्या करते हैं, दबाव डालते हैं, ठीक है ना। तो ये टोटल डिपेंड करता है कि गैस के कण कितना वो लोग दबाव डाल रहे हैं, ठीक है। सी नंबर में देखेंगे कि लकड़ी की मेज ठोस कहलाती है, ये बात सही है क्योंकि यह दृढ़ होते हैं, रिजिड होते हैं। तो यहाँ पर एक पॉइंट करने वाली बात है कि यह रिजिड होते हैं और इसका आकार आकृति निश्चित होती है। क्यों? जब ठोस होते हैं इसलिए इनका आकार और आकृति क्या होती है, निश्चित होती है, ठीक है। अगला देखेंगे, अगला है हवा में हम अपने हाथ घुमा सकते हैं। क्यों घुमा सकते हैं? क्योंकि गैस के कण जो है ना स्वतंत्र होते हैं और उनके बीच रिक्त स्थान होती है, तो हम तो आसानी से हाथ घुमा सकते हैं ना। तो इसलिए यहाँ पर देखिए, क्योंकि हवा में मौजूद कणों के बीच अत्यधिक रिक्त स्थान होता है तथा कणों के बीच आकर्षण बल कम होता है, जबकि ठोस लकड़ी के टुकड़ों के कण बिल्कुल पास पास बंधे होते हैं, जिससे तोड़ने के लिए अत्यधिक बल की आवश्यकता पड़ती है और हमें कराटे में क्या होना पड़ता है, दक्ष होना पड़ता है, यानी कराटे की पूरी तजुर्बा होनी चाहिए तब जाकर के हम उस लकड़ी को तोड़ पाते हैं। यानी हम लोग अपने बारह बल के कारण ही तोड़ सकते हैं, उसके आकार में परिवर्तन ला सकते हैं। अदरवाइज वो ठोस होने के कारण उसके कण जो होते हैं एक दूसरे के काफ़ी समीप होते हैं और जटिलता से बंधे हुए होते हैं, जिस कारण हमें तोड़ने के लिए काफ़ी एनर्जी की ज़रूरत होती है। यानी कि हम उसे चाहें कि हम ऐसे ही आसानी से तोड़ लें, बट नहीं तोड़ सकते, उसके लिए हमें इसलिए हमें क्या करना होता है, कराटे में दक्ष होना पड़ता है। एनीवे, यहाँ देखिए अगला प्रश्न देखेंगे। सामान्यतः ठोस पदार्थों की अपेक्षा द्रवों का घनत्व कम होता है, लेकिन आपने बर्फ के टुकड़े को जल में तैरते हुए देखा होगा, पता लगे ऐसा क्यों होता है। देखिए ये बात सही है कि ठोस पदार्थों की अपेक्षा द्रव का घनत्व कम होता है, ठीक है ना, लेकिन यही एक ठोस का उदाहरण है कि जल में तैरते हुए आप क्या देखे होंगे, बर्फ के टुकड़े। तो बर्फ का टुकड़ा भी तो एक ठोस है ना, तो बताइए क्यों। तो अब यहाँ पर एक रीज़न है, हम उस रीज़न पर घेरा लगाएंगे, आप थोड़ा गौर कीजिएगा। देखिए उत्तर, बर्फ पानी के जमने से बनती है, ये बात सही है, जिसकी संरचना में अत्यधिक रिक्त स्थान रह जाते हैं। देखिए पानी के जमने से बर्फ तो बनता है, ये राइट है, दिस इज फैक्ट, लेकिन जमने के दौरान उसमें काफी छोटे-छोटे मतलब छिद्रित स्थान पाए जाते हैं जो पानी में नहीं होते हैं। यह पिंजरे की तरह संरचना बना लेती है, जिसके कारण आयतन उतना ही मात्रा में जल से अधिक हो जाता है तथा आयतन बढ़ने के बढ़ने से घनत्व जल से भी कम हो जाता है, अतः बर्फ के टुकड़े तैरने लगते हैं। बातें क्लियर हो गई। अब चलिए आगे देखते हैं। यहाँ अगला देखेंगे, यहाँ देखिए ये Gyapan Academy का लोगो है। अगर आप चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, दोस्तों के पास भी शेयर कर लीजिएगा, ताकि नाइन्थ की बच्चे जो भी हैं, नाइन्थ के जितने भी बच्चे हैं वो अच्छे ढंग से तैयारी कर सकें। आपको इस तरह का कंटेंट हर वीडियो में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है ना। और देखते हैं अगला प्रश्न, यहाँ पर देखिए, और ये अगला प्रश्न के बारे में बता दें, ये अगला प्रश्न से पहले हम बता दें कि ये पृष्ठ संख्या नौ से है, ठीक है ना। अगला प्रश्न देखेंगे, तापमान को सेल्सियस में बदलें, तो मैं वीडियो में समझाया भी था, यहाँ पर देख लीजिए। जब भी केल्विन में दिया रहता है और सेल्सियस डिग्री में बदलने के लिए हम लोग दो सौ तिहत्तर क्या करते हैं, घटा देते हैं, ठीक है ना। तो अब आप क्या करेंगे, यहाँ पर आप अपने से ही कैलकुलेशन करेंगे। देखिए तीन सौ में दो सौ तिहत्तर घटा देंगे, इसका सॉल्यूशन हो जाएगा, डिग्री सेल्सियस में बदल जाएगा। उस तरीके से पाँच सौ तिहत्तर, देखिए पाँच सौ तिहत्तर में दो सौ तिहत्तर घटा देंगे, जितना बचेगा उतना डिग्री सेल्सियस आप लिख देंगे, इसका उत्तर हो जाएगा। अब अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित तापमान पर जल की भौतिक अवस्था क्या होगी, बताइए। सबसे पहले दिया है कि 250 डिग्री सेल्सियस पर क्या होगी, ठीक है ना, और 100 डिग्री सेल्सियस पर उसका भौतिक अवस्था क्या है, यानी फिजिकल स्टेट बताना है, ठीक है। तो देखिए जल का क्वथनांक 100 डिग्री सेल्सियस होता है, जो 250 डिग्री सेल्सियस काफ़ी ऊंच होता है। आपको पता होना चाहिए कि जल की उबलने का जो टेम्परेचर होता है वो 100 डिग्री सेल्सियस ही काफ़ी होता है। 100 डिग्री सेल्सियस पर काफ़ी उबलने लगता है, लेकिन 250 डिग्री सेल्सियस तो काफ़ी उच्च ताप हो गया ना। अतः इस ताप पर जल गैसीय अवस्था में बदल जाती है, अर्थात भाप में बदल कर, ठीक है ना, बदल जाती है, ठीक है ना। तो इसलिए हम 250 डिग्री सेल्सियस को हम नॉर्मल टेम्परेचर नहीं मानेंगे, क्योंकि 100 डिग्री सेल्सियस ही उबलने के लिए काफ़ी होता है। अब यहाँ पर देखिएगा 100 डिग्री सेल्सियस पर जल द्रवीय तथा गैसीय दोनों अवस्था में होगी, ठीक है ना। और क्योंकि 100 डिग्री सेल्सियस पर जल उबलकर भाप में बदलने लगता है, ठीक है ना, तो बी का उत्तर हो गया वो। अब देखिए अगला प्रश्न, किसी भी पदार्थ की अवस्था परिवर्तन के दौरान तापमान स्थिर क्यों रहता है, ठीक है ना। पदार्थ की अवस्था, ध्यान दीजिएगा, किसी भी पदार्थ की अवस्था परिवर्तन के दौरान तापमान स्थिर क्यों रहता है, तो यहाँ इसका कारण लिखेंगे। किसी भी पदार्थ की अवस्था परिवर्तन के दौरान ताप इसलिए स्थिर रहता है क्योंकि दी जाने वाली ऊष्मा उसके कणों के बीच आकर्षण बल को तोड़ने में प्रयुक्त हो जाती है, ठीक है ना, इसलिए क्या होती है, तापमान स्थिर होता है। हाँ, अगला प्रश्न देखेंगे। अगला है चार नंबर प्रश्न, वायुमंडल वायुमंडलीय गैसों को द्रव में परिवर्तन करने के लिए कोई विधि समझाइए। तो देखिए क्या करेंगे हम, क्या करेंगे, दाब को बढ़ाकर तथा तापमान को घटाकर वायुमंडलीय गैसों को द्रव में परिवर्तित कर सकते हैं। अब कोई ज़रूरी नहीं है कि टेम्परेचर के माध्यम से ही हम क्या करेंगे कि गैस को द्रव में बदल सकते हैं, ऐसा नहीं है, ठीक है ना। गैस को द्रव में बदलने के लिए, ठीक है ना, हम दाब को बढ़ाकर और तापमान को घटा करके भी कर सकते हैं, ठीक है ना। हम कोई ज़रूरी नहीं कि ठोस को द्रव में या द्रव को ठोस में बदलने के लिए हम इवेपोरेशन का ही सहारा लेंगे, ऐसा नहीं है, ठीक है ना। तो यहाँ देखिए क्या है कि ऑलरेडी यहाँ पर दिखाया गया है, दाब को बढ़ाकर तथा तापमान को घटाकर वायुमंडलीय गैसों को द्रव में परिवर्तित किया जा सकता है। जैसे कि आप एक टेस्ट ट्यूब लिए हैं और इसमें गैस भर दिए हैं, गैस के ये छोटे छोटे कण हैं जो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहे हैं, और ये है पिस्टन, और इस पिस्टन से जब हम पुश करते हैं तो गैस के जो छोटे छोटे कण इधर उधर स्वतंत्र अवस्था में थे, काफ़ी एक दूसरे के दूरी पर थे, वो सेकेंड स्टेज में आकर थोड़ा सा सम इनके अंदर कंप्रेसिबिलिटी आई है, संघनता हुई है, यानी कि इसका घनत्व जो है ना थोड़ा सा काफ़ी नज़दीक नज़दीक दिखाई दे रहा है, यानी कि जो भीड़ काफ़ी एक दूसरे के दूर होकर के दिखाई दे रही थी वो भीड़ अब काफ़ी एक दूसरे के नज़दीक होकर के दिखाई दे रही है, अर्थात कंप्रेसिबिलिटी के दौरान कण जो है ना एक दूसरे के समीप दिखाई दे रहा है। और तीसरी अवस्था में हो क्या रहा है कि इसी तरीके से दाब बढ़ाने पर, पिस्टन से दबाव डालने पर ये क्या हो गया, ये जो है अब ये द्रव अवस्था में बदल गया। तो ये हो जाएगा आपका उत्तर। अब पृष्ठ संख्या ग्यारह से देखेंगे पहला प्रश्न क्या पूछ रहा है। देखिएगा, पहला प्रश्न है, गर्म शुष्क दिन में कूलर अधिक ठंडक क्यों करता है? तो यहाँ इसका रीजन लिखेंगे, यहाँ उत्तर है, गर्म शुष्क दिन में वायु में नमी की नमी की कमी होती है तथा तापमान अधिक होता है, जिसके कारण वाष्पीकरण की दर बढ़ जाती है और शीतलता उत्पन्न होती है। अतः कूलर के अंदर से ठंडी हवा कमरे में फैलकर ठंडक प्रदान करती है। ये हो जाएगा आपका उत्तर। अब अगला प्रश्न देखेंगे, इसको थोड़ा सा मैं साइड कर दूं, यहाँ इसको यहाँ पर कर दूं। अगला प्रश्न देखेंगे, गर्मियों में घड़े का जल, घड़े बोले तो मटका का जल ठंडा क्यों होता है? तो उत्तर लिखेंगे, घड़े में बहुत अधिक संख्या में वृद्धि, सॉरी घड़े में बहुत अधिक संख्या में छिद्र होने के कारण घड़े में मौजूद पानी बाहर रिसता रहता है और वाष्पीकरण की घटना होता रहता है। ध्यान दीजिएगा क्या बोल रहा है, घड़े में अधिक संख्या में छिद्र होते हैं, और दूसरा ये बात कि जब छिद्र होते हैं ना तो वाष्पीकरण की घटना हंड्रेड परसेंट होती है, और जब होती है ना तो क्या होते हैं ना कि उसमें वाष्पीकरण में कम हुई ऊर्जा को पुनः मटके और शेष बचे जल वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा के रूप में ले लेता है। देख रहे हैं ना। और होता क्या है कि जब यह प्रक्रिया चलती रहती है तो होता यह है कि घड़े एवं जल से ऊष्मा अवशोषित होती है तथा वाष्पीकरण होता है, और यह प्रक्रिया चलने के दौरान मटके का जल ठंडा हो जाता है। ठीक है ना, क्लियर हो गई बात। एक एक पॉइंट को नोट करना है और दिमाग में रख करके आंसर को समझ लेना है। यहाँ देखें, एसीटोन या पेट्रोल या इत्र डालने पर हमारी हथेली, यानी हथेली मतलब हाथ, क्यों ठंडा हो जाती है? ठीक है ना, तो यहाँ उत्तर लिखेंगे, एसीटोन या पेट्रोल या इत्र डालने पर, ठीक है ना, हमारे हथेली इसलिए ठंडी हो जाती है क्योंकि इसके कण हथेली या उसके आसपास से ऊर्जा प्राप्त कर लेती है, और ऊर्जा प्राप्त करने के दौरान यह वाष्पीकृत हो जाते हैं, जिससे हथेली पर शीतलता महसूस होती है। क्लियर हो गई बात। अब आगे देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। अगला प्रश्न है, कप की अपेक्षा प्लेट से हम गर्म दूध या चाय जल्दी क्यों पी लेते हैं? तो देखिए, आपको पता होना चाहिए कि अगर छोटा सा रहेगा अगर गिलास, उसमें अगर आप कोई भी गर्म चीज़ अगर पियेंगे तो ठंडा होने में, यानी कोई भी गर्म चीज़ रखेंगे तो उसको ठंडा होने में थोड़ा समय लगेगा, क्योंकि इसका क्षेत्रफल कम है वाष्पीकरण की घटना होने के लिए। लेकिन अगर आप प्लेटें ले लें और इस प्लेटे में अगर कुछ रख लें, माने कोई भी गर्म चीज़, तो इसका क्षेत्रफल इतना हो रहा है, तो इसमें वाष्पीकरण की घटना बड़ा आसानी से होगी क्योंकि इसका क्षेत्रफल ज़्यादा है। तो वही बात को ध्यान में रखकर हम आंसर तैयार किए हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि प्लेट की सतह का क्षेत्रफल कप की सतह के क्षेत्रफल से अधिक होता है। जितना अधिक सतही क्षेत्रफल होगा, वाष्पीकरण उतना ही तेजी से होगा, जिसे दूध या चाय जल्दी ठंडा हो जाती है। आंसर क्लियर हो गया। अब यहाँ पर देखेंगे अगला प्रश्न, गर्मियों में हमें किस तरह के कपड़े पहनने चाहिए? तो गर्मियों में हमें हल्के रंग सूती के कपड़े पहनने चाहिए। क्यों? क्योंकि हल्के रंग वाले कपड़े उष्मा अवशोषित करते हैं, एक पॉइंट नोट करने की है। और दूसरा, इसके साथ साथ पसीना को भी अवशोषित करते हैं तथा वाष्पीकरण तेजी से होता है। देखिए, उष्मा अवशोषित करते हैं, पसीना को भी, और वाष्पीकरण की घटना तेजी से होती है। इस तरह त्वचा से उष्मा निकलने के कारण ठंडक एवं आरामदायक महसूस होती है।
तो देखा ना, ये वीडियो काफी जबरदस्त और महत्वपूर्ण प्रश्नों से भरा था और इस तरीका का कंटेंट आपको हर रोज देखने को मिलेगा। बस अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, दोस्तों के पास भी शेयर कर लीजिएगा ताकि उसकी भी अच्छी तैयारी हो सके। तो हम मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में एक्सरसाइज के सारे प्रश्नों के उत्तर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।